गुजरात और राजस्थान में उत्पादन बढ़ने की उम्मीद के कारण जीरे की कीमतों में गिरावट देखने को मिल रही है। दरअसल मौजूदा रबी सीजन में जीरा का रकबा चार साल के उच्चतम स्तर पर पहुंच गया है, जिसमें गुजरात और राजस्थान इस विस्तार में सबसे आगे हैं। गुजरात में खेती 160 परसेंट बढ़कर पाँच दशमलव छह शून्य लाख हेक्टेयर तक पहुंच गई, जो सामान्य रकबा तीन दशमलव पाँच लाख हेक्टेयर से काफ़ी अधिक है। राजस्थान में भी 25 परसेंट की वृद्धि हुई, जो छह दशमलव नौ शून्य लाख हेक्टेयर तक पहुंच गई। दरअसल बुवाई में आई तेजी का श्रेय पिछले सीजन की रिकॉर्ड कीमतों को दिया जाता है, जिसने किसानों को खेती का विस्तार करने के लिए प्रेरित किया है। हालांकि भारतीय जीरा की वैश्विक मांग में गिरावट आई है, क्योंकि खरीदारों ने भारत में जीरे की ऊंची कीमतों के कारण सीरिया और तुर्की जैसे विकल्पों की ओर रुख किया है। दरअसल कम पानी की उपलब्धता, कम ठंड के दिन और फ्यूजेरियम विल्ट और कीट हमलों के बारे में चिंताएं खेती को प्रभावित करती हैं। अप्रैल से नवंबर 2023 के दौरान जीरा निर्यात में तैंतीस दशमलव एक शून्य परसेंट की गिरावट आई, जबकि नवंबर में अक्टूबर की तुलना में तीस दशमलव शून्य चार परसेंट की वृद्धि देखी गई, लेकिन 2022 में इसी महीने की तुलना में बाईस दशमलव आठ नौ परसेंट की गिरावट आई है। अप्रैल से नवंबर 2023 के दौरान जीरा आयात में एक हज़ार एक सौ चौंतीस दशमलव छह तीन परसेंट की गिरावट आई। अक्टूबर की तुलना में नवंबर में इक्यासी दशमलव एक आठ परसेंट की उल्लेखनीय गिरावट देखी गई, लेकिन नवंबर 2022 की तुलना में एक हज़ार चार सौ छब्बीस दशमलव तीन आठ परसेंट की उल्लेखनीय वृद्धि भी हुई। ऊंझा हाजिर बाजार में कीमतें गिरावट के साथ कारोबार करती दिखाई दे रही है। Bureau report, market times TV.